ओम नमेशिवाय, जैश्री महांकाल, हरहर महादियो दोस्तों आप सभी का आपके अपनी चिनल में एक बार फिर से बहुत स्वागा थे और आपका बहुत आभार है आप जो प्यार, सपोर्ट आपके अपनी चिनल को प्रदान कर रहे हैं, आपका दिल से बहुत धन्यवाद दोस्तों कुछ अच्छा होने वाला है, जब भी कुछ जीवन में अच्छी चीज़े होने वाली होती है उससे पहले इश्वर हमें कुछ संकेत प्रदान करते हैं, अगर हम उन संकेतों को समझ लेंगे तो जो अच्छा होने वाला है, उसे हम अच्छे से इंजोई भी कर पाएंगे और उसका हमारे जीवन में फाइदा भी उठा पाएंगे जब मैं बहुत सारे जातकों से बात करता हूँ और उनके जो अबजर्वेशन होते हैं अपनी लाइफ के बारे में कि हमने कहां गलती की, जब वो चीज़े कहां सही हो सकती थी, कौन सा मोका था या नहीं था तो उसमें बहुत बड़ी एक बात सामनिया ही है कि बहुत सारे जातकों को अच्छे वक्त के लिए, अच्छी चीज़ों के लिए बहुत अच्छे मोके मिले लेकिन उन्होंने गवा दी तो मैंने इसलच सोचा कि शायद आपको भी कुछ अच्छे वक्त मिल रहे हो और आप कहीं गवाना दे तो इस उडियो को पूरा देखकर भगवान कुछ अच्छे संकेत देते हैं, कुछ अच्छा होने से पहले तो उन अच्छे संकेतों को आप पहचाने और पहचानने के बाद अपनी जीवन में उनका सकारत्मक फाइदा उठाए अगर आप फाइदा उठा लेंगे तो आपकी जीवन में एक बहुत बड़ा सकारत्मक बदलाव आप कर सकते हैं और जितनी परिशानियों के साथ आप जूज रहे हैं जिन परिशानियों से आप बहुत परिशान हो रहे हैं उनसे भी आप बहार आ सकते हैं और अगर आप बहुत दिनों से स्ट्रगल अपनी लाइफ में करी रहे हैं कोई काम आपके बन नहीं रहे हैं चेनी हमेशा बनी रहती है चीज़े इस बिल्कूँ सही नहीं हो रही है और बहुत महिने अपतों से परिशाने तो भी कुछ चीज़े इस वीडियो में आपके लिए जरूर है अभी तक अगर आपने चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया चेनल से आप नहीं जुणे तो मैं अब वाटसप पर अपॉट्मेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं, उसका फीस शुलख लाग हो, सबसे पहला संकेत हमें बिलता है, कि अगर आपके मन में अनायास खुष होते हैं, खुश होने की कोई वज़ा नहीं होती आपको इंट्यूशन जो आपका अंदर मन का होता है बहुत अच्छा फील करते हैं कोई वज़ा नहीं है खुश होने की लेकिन फिर भी आप अंदर से खुश होते हैं तो यह सबसे पहला और मुख्य संकेत हैं दोस्तों कि आने वाले समय में आपके साथ कुछ सकारतमक चीज़े होंगी याद रहे कि इस दर्मियान खुशी में कहीं बार विक्ति क्या होता है कि गलत फैसले ले ले लिता है याद रहे कि दिमाग को इस दर्मियान शांत रखना है शांत निमाग सही रिंडे लेगा और आपको बहुत फाइदा होगा दूसरा होगा कि आपको अच्छे लोगों की संगत मिलेगी अगर अच्छे लोगों की संगत आपको मिल रही है तो ये दूसरा सबसे बड़ा संकेत है अच्छे लोगों का मिलना ही समझो शियू की खरपा है तो अगर अच्छे लोग आपको मिल रहे हैं तो उनका सम्मान करें उनकी बातों को समझे और वो नीश्वार्त भाव से अच्छी भावनाव से अगर आपकी मदद कर रहे हैं तो बिना किसी शक के बिना किसी भी इस तरह की चीज़े न करके और उनके जो बताया हो मार गए उस पर आप चल दे आपको ज़रूर फाइदा मिलेगा सपंवान भूले नात आते हैं तो यह भी बहुत बड़ा संकेत की जीवन में कुछ अच्छा होने वाली है चोथा संकेत होता है कि अगर सपने की बच्चे की मुश्कुरहात या उस बच्चे को खिल किलाते वुए देखना यह खुश खुश देखना ये भी एक संकेते जीवन में कुछ अच्छा होने वाला है